स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Eastern Railway की तरफ से जो अप्रेंटिसशिप आई थी 2023 में, उसके भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहे थे। उसी क्रम में यहाँ पे 2023-24 के अप्रेंटिसशिप की जो बची हुई डीवी लिस्ट थी वो भी यहाँ पे जारी की जा चुकी है। Merit list Jamalpur, Asansol और मालदा डिवीजन का फाइनली यहाँ पे Merit List जारी किया जा चुका है। यहाँ पे आपको वेब नोटिस जो इंस्ट्रक्शन है वो भी दिख जाएगा एंड साथ में जो डीवी शेड्यूल है सभी कैंडिडेट्स का वो यहाँ पे दिख जाएगा। इसके पहले आपका हावड़ा डिवीजन, सियालदा डिवीजन और आपका कांचरापारा वर्कशॉप का, इन सब का यहाँ पे Merit List आ चुका था, जिनके की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहे हैं। एबसेंट कैंडिडेट्स को यहाँ पे एक बार फिर से मौका भी दिया गया था, जिस पे हमने सुबह आप सबके लिए वीडियो बना दिया था, आपने जरूर देख लिया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा एंड साथ में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की इन्फॉर्मेशन और अपडेट एंड पढ़ाई की वीडियोज़ हमेशा चैनल पर मिलती रहें। ऐसी सभी अपडेट व इन्फॉर्मेशन के लिए आप यूट्यूब के साथ साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, तो tech study ITI Telegram channel को भी जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का सवाल था जमालपुर का कब आएगा कब आएगा, तो देखिए फाइनली जमालपुर का जो है आ चुका है यहाँ पे डीवी। इसमें आपका Asansol, मालदा एंड जमालपुर वर्कशॉप तीनों रहने वाला है। और आपका वेन्यू कहाँ रहेगा डीवी का, तो जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए उन्हें महादेवी वर्मा हिंदी पुस्तकालय वर्कशॉप जमालपुर, टाइम होगा 10 बजे आपको यहाँ पे पहुँचना है। यहाँ आप क्या क्या चेक कर सकते हैं, तो आप अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, आप अपना नाम देख सकते हैं, आपका ट्रेड दिख जाएगा और डीवी डेट आपको दिख रहा है 26 फरवरी से यहाँ पे डीवी जो है स्टार्ट है। तो इसमें आप लोग सर्च भी कर सकते हैं, अपना नाम सर्च कर लीजिएगा पीडीएफ में, यहाँ से आप जाके सर्च कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। अब नीचे इसमें अगर देखें तो बहुत सारे कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। क्या मिलेगा इसका फ़ायदा, ये सब जमालपुर की लिस्ट है, आप देख सकते हैं, इसमें अपना नाम देख लीजिएगा। तीनों कैंडिडेट, चाहे जमालपुर का हो, चाहे Asansol, चाहे सियालदा, आपको जाना उसी लोकेशन पे है, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन हो गया, फिर यहाँ पे फिटर का हो गया, ये सब जमालपुर ही चल रहा है अभी। जमालपुर कंप्लीट होने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे जो बाकी है सियालदा और Asansol, उनका भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा डीवी लिस्ट। तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा, पूरा अट्ठावन पेज का लिस्ट यहाँ पे जो है जारी किया गया है। देखिए ये सब Asansol की लिस्ट है इलेक्ट्रीशियन की, 6 मार्च को है, तो काफ़ी लंबे टाइम तक आपका यहाँ पे डीवी जो है होने वाला है। अगर पूरी हम यहाँ बात करें लिस्ट में, हम लोग सबसे लास्ट में चलें तो टोटल यहाँ पे 1613 कैंडिडेट जो हैं शॉर्ट लिस्टेड हैं, ठीक है। एंड 14 मार्च तक यहाँ पे डीवी चलने वाला है सभी का, छब्बीस मार्च, छब्बीस फरवरी से लेके 14 मार्च तक। तो आप लोग भी अगर शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं तो डीवी के लिए ज़रूर जाइएगा। इसमें 1.5 टाइम से लगभग कैंडिडेट्स को बुलाया गया है, बहुत सारे कैंडिडेट्स एब्सेंट भी रहते हैं। यहाँ पे डीवी करवा लेने के बाद जो है आपका फाइनल जो Merit List होगा वो आएगा, तब आप यहाँ पे जाके ज्वाइनिंग कर पाएंगे। अब बात करें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, कैसे बनवाना है, तो आइए देख लेते हैं जो डीवी इंस्ट्रक्शन है उसको। ये दोनों चीज़ें हम आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, तो वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है, या आप चाहें तो टेलीग्राम सर्च कर सकते हैं, टेलीग्राम पे जाके Tech Study ITI. ये है आपका डीवी का इंस्ट्रक्शन जमालपुर, Asansol और मालदा यूनिट के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं डीवी जो शेड्यूल किया गया 26 मार्च से 14 मार्च तक, जिसमें से 2 मार्च और 3 मार्च, 8 मार्च और 9 मार्च एंड 10 मार्च को छुट्टी रहेगी, ठीक है।
एट जमालपुर वर्कशॉप आपको जाना है तीनों के लिए as per the schedule finalise by the unit. The DV schedule is attached with the notice. उसमें आपने देख ही लिया आपके नाम के आगे आपका डेट जो है लिखा हुआ है, ठीक है। एंड 14 मार्च को जो है सिर्फ सेकेंड हाफ में डीवी होगा एंड 15 मार्च को फुल डे। ये क्या है, रिजर्व रखा गया है, जो भी कैंडिडेट एबसेंट रहेंगे पहले से रिजर्व रख दिया गया कि 14 मार्च को फर्स्ट हाफ में ख़त्म हो जाएगा, बट जो नहीं पहुंच पाते किसी रीजन से तो आप यहाँ पे सेकेंड हाफ में पहुंच सकते हैं 14 मार्च को, या अगर उस दिन भी नहीं पहुंच पाते तो 15 मार्च तक भी अगर आप पहुंच जाते हैं तो आपका यहाँ पे डीवी कर लिया जाएगा, ठीक है। ई कॉल लेटर जो है आपका 12 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा डाउनलोड होना जमालपुर वर्कशॉप का, उसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं 15 मार्च तक आसानी से। कैसे डाउनलोड करना उसको हमने पिछली बार बताया था, फिर से अभी हम आपको वीडियो में बता देंगे। इसके अलावा डीवी के टाइम पे आपको अलॉटेड डेट पे ही जाना है, ठीक है। अगर नहीं पहुंच पाते हैं तो वही एबसेंट कैंडिडेट्स का एक ऑप्शन है, अदरवाइज उसके बाद आपका डीवी कैंसिल माना जाएगा। नोटिस में अगर यहाँ देखें तो कोई रिप्रेजेंटेटिव आपके साथ अलाउ नहीं होगा। जो आप क्लियर प्रिंट आउट लेके जाएंगे फ्रंट एंड बैक पेज का अपने कॉल लेटर का, सभी आपको डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। तो क्या क्या ले जाने देखिए डॉक्यूमेंट्स में, सबसे पहले तो 10 फोटोग्राफ आपको ले जाने हैं जो आपने फॉर्म भरते टाइम अप्लाई किया था। 2 फोटोकॉपी ले जानी सेल्फ अटेस्टेड, या आप गेस्टेड ऑफिसर से भी अटेस्ट करा सकते हैं, 2, ठीक है। मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट की, एडमिट कार्ड तो जनरली नहीं मिलता आपके पास, आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट की, 8वीं की मार्कशीट अगर एप्लीकेबल है तो, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करने जाएंगे अपना ई कॉल लेटर तो वहाँ एप्लीकेशन फॉर्म का भी ऑप्शन आता है। कम्युनिटी सर्टिफिकेट यानी category certificate, voter ID, Aadhaar card, PAN card. मान लीजिए किसी का वोटर आईडी नहीं है तो कोई इशू नहीं, आप आधार कार्ड और पैन कार्ड ले जाइए। पैन कार्ड भी नहीं है तो वोटर कार्ड, आधार कार्ड तो ज़रूरी होगा सबका, वो लेके जाइए। ऐसा नहीं कि आपके पास नहीं है तो आप सोचे कि हम ना जाएँ। इन सब की 2 फोटोकॉपी आपको ले जानी। इसके बाद आपको एक मेडिकल सर्टिफिकेट भी आपको ले जाना है जो आप डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से बनवा लेंगे या स्टेट हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो भी आपके आसपास हो वहाँ से आप क्या करेंगे, बनवा लेंगे मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, ठीक है। एंड जो आपका ईच सेट, आप जो 2 कॉपी बनाएंगे डॉक्यूमेंट्स की, उनके एक एक सेट पे आप यहाँ पे अपना नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर एंड अपना pin code, nearest railway station, school and college जहाँ से आपने पढ़ाई की है, एंड साथ में जो कास्ट सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी है उनका एड्रेस विद पिन कोड जहाँ से इशू हुआ है। इतनी चीज़ें आपको फिल करनी होगी। कॉलम नंबर 10 और 11 में आपको लेफ्ट हैंड थंब और सिग्नेचर करना होगा, जो कि आप वहीं पे करेंगे। ये आपके एडमिट कार्ड में खाली जगह बनी रहेगी, ठीक है। तो यही चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, इसको आप लोग एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। एंड यहाँ पे ये 1 ईयर की अप्रेंटिसशिप है, आप सबको पता है, जिसमें आपको रहने खाने का अरेंजमेंट खुद करना होगा। सात सतहत्तर सौ से आठ हज़ार पचास रुपये आपको स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। ये है आपका मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा, इसे आपको प्रिंट करा लेना और इसको ले जाके आपको वहाँ पे जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, वहाँ से इसको आपको क्या करना है, बनवा लेना है और इसकी एक कॉपी भी करवा लीजिएगा एंड इसको जो है आप लेके चले जाइएगा। एक चीज़ यहाँ लिखा है कि ये single page at both side, यानी एक पेज पे दोनों साइड इसको प्रिंट कराना है, अलग अलग पेज पे आप लोग मत कराइएगा। 2 पेज का रहता है, आगे पीछे आप लोग इसको क्या करेंगे, प्रिंट करवा लेंगे। आप सबको पता है कि रेलवे अप्रेंटिसशिप करने का आपको तीन बड़ा फ़ायदा मिलता है। तीन क्यों, हम यहाँ कहेंगे चार फ़ायदा मिलता है। एक पहला फ़ायदा होता है आपका रेलवे की जो लेवल वन की जॉब आती है उसमें बीस परसेंट आपकी सीटें रिजर्व होती हैं और आप सबको पता है रेलवे में हर साल वैकेंसी आने वाली है, तो अब अप्रेंटिसशिप कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा ये। दूसरा जो पीईटी होता है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है, रिटर्न निकालने के बाद वो आपका नहीं होगा, उसमें आपको छूट मिलती है। तीसरा बेनिफिट आपको मिलता है कि आप जो अप्रेंटिसशिप में नंबर स्कोर करते हैं उसके वन थर्ड का जो वेटेज है वो आपके सीबीटी एग्जाम में जोड़ा जाता है, सीबीटी का टू थर्ड आपका यहाँ पे जोड़ा जाता है। ये अगर आपको नहीं समझ में आता, इस पर एक डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में एक बार लिख दीजिएगा यस, तो हम इस पर एक डिटेल वीडियो आपके लिए ले आएंगे कैसे अप्रेंटिसशिप का बेनिफिट मिलता है। एंड चौथा एक बेनिफिट आपको मिलता है, अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको एक एनएसी सर्टिफिकेट मिलता है, जिसके बिहाफ पे आप न सिर्फ रेलवे में छूट पाते हैं, कोई भी ऐसी वैकेंसी आती है गवर्नमेंट जॉब की जिसमें ITI plus one year apprenticeship मांगा जाता है तो वहाँ पे आप एलिजिबल हो जाते हैं फॉर्म भरने के लिए। जैसा सेल में कई बार आता है आपका बीईएल में, बीईएमएल में, इसके अलावा जो वन ईयर के ट्रेड हैं, वेल्डर हो गए, डीजल मैकेनिक हो गए, इनकी जब बीएआरसी वगैरह में वैकेंसी आती है तो वन ईयर एक्सपीरियंस या वन ईयर अप्रेंटिसशिप साथ में मांगा जाता है, क्योंकि ये एक साल के ट्रेड हैं। तो ये एक बेनिफिट आपको इस सर्टिफिकेट से मिल जाएगा रेलवे के बाहर की जॉब में भी और रेलवे की जॉब में, तो जो आपको तीन बेनिफिट मिलते हैं वो मिलेंगे ही। तो ये बड़े बेनिफिट्स हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स शॉर्ट लिस्टेड हैं आप लोग जाके अपना डीवी करवा सकते हैं। एंड चांसेस यही है कि आप लोग डीवी अब करवा लेंगे तो इसके बाद पहले ज्वाइनिंग Merit List आएगी, या अगर लगता है सीटें ज़्यादा खाली हैं तो फिर सेकंड Merit List भी आ सकती है। ठीक है, तो उस पर डिपेंड करता है ज्वाइनिंग के बाद कितनी सीटें बचती हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेकंड डीवी भी कराया जा सकता है। जब भी वैसी कोई अपडेट आएगी तो आप तक उसकी इन्फॉर्मेशन भी हम ज़रूर पहुँचा देंगे। करंट में अगर आप देखेंगे चैनल पे कई सारी परमानेंट जॉब की वैकेंसी भी अवेलेबल है, तो जिसमें भी आप एलिजिबल हैं उसमें फॉर्म ज़रूर भर लीजिएगा। सी एस आई आर की वैकेंसी आई है जिसके फॉर्म भरे जा रहे हैं, आर सी एफ एल के ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, नहीं भरा है तो ज़रूर भर लीजिएगा आप लोग। रेलवे में लोको पायलट के तो फॉर्म भरे ही जा रहे हैं, उसको जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं भर लीजिएगा। जी आर एस सी की जर्नी मैन के फॉर्म आए थे वो भी भरे जा रहे हैं, तो जिसमें भी आप एलिजिबल हैं लास्ट डेट से पहले पहले उनके फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, सो that आप आसानी से उसमें पार्टिसिपेट कर सकें। यहाँ एन आई टी दिल्ली में भी भर्ती आई है, एन डी ए पुणे की भर्ती आई है, तो ये सारी अप्रेंटिसशिप या गवर्नमेंट जॉब्स जो हैं आपके लिए काफ़ी बेहतर हैं। डी ट्रिपल एस बी के फॉर्म भरे जा रहे हैं, आपको जल्द ही इसका वीडियो मिल जाएगा फॉर्म भरने का। एम टी एस की भर्ती है, दसवीं पास, सिर्फ एक एग्जाम से आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। इन सभी प्लेटफॉर्म पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, तो ज़रूर जुड़िएगा एक बार। Thank you.